तो ये मैंने k method की हेडिंग लिख ली। हेडिंग लिखने के बाद k method के हवाले से जो चीज़ें पता होनी चाहिए, पहली तो यही चीज़ पता होनी चाहिए कि क्यों k method को इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो k method के हवाले से आप लोगों को दोबारा से बता देता हूँ, डिफरेंट रेशोज़ आपस में एक दूसरे के equal हैं या नहीं हैं, इस चीज़ को देखने के लिए हम k method का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि आपके क्वेश्चंस जो हैं इसके अंदर आप देखें तो ratios ही तो हैं जो कि एक दूसरे के बराबर हैं, और क्वेश्चन में हमें यही कहा गया है कि प्रूफ करके दिखाओ, साबित करके दिखाओ कि ये आपस में एक दूसरे के equal हैं। तो क्यों इस्तेमाल करते हैं k method को? ratios को आ, ये देखने के लिए equal है या नहीं है। तो दूसरी चीज़ आपको ये मालूम होनी चाहिए कि how, कि कैसे k method के अंदर ratios को देखा जाता है कि equal है या नहीं है, तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। तो k method के अंदर बेसिकली हम इक्वेशन हासिल करते हैं जिनकी मदद से हम अपना टास्क मुकम्मल करते हैं। अब वो इक्वेशंस कैसे हासिल करते हैं, तो जैसे कि यहाँ पे ratios बराबर हैं, ये चीज़ हमें साबित करके दिखानी है, तो it's mean हमारे माइंड में फ़ौरन आना चाहिए कि यहाँ पे हम k method इस्तेमाल करेंगे। और k method के अंदर आ, ये जो इन्फॉर्मेशन क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए दी गई है, आ, इस इंफॉर्मेशन को इस्तेमाल करने से ये इक्वेशन हासिल करते हैं जिसका भी मैं जिक्र कर रहा हूँ। अभी मैं हासिल करके भी दिखाता हूँ कैसे, ठीक है। कोशिश कर रहा हूँ समझाने की, I hope के समझ भी आ रहा होगा। आ, सिंपल सी बात है कि जो इन्फॉर्मेशन दी गई है इसकी मदद से हम कुछ इक्वेशन हासिल करते हैं, जिन इक्वेशन को इस्तेमाल करके हम ये बात देख पाते हैं कि ratios बराबर हैं या नहीं है, ठीक है। यहाँ तक बात हो गई। मज़ीद कि कैसे, तो जैसे कि क्वेश्चन में ऊपर दिया गया है कि A is to B is equal to C is to D, यानी कि ये ऊपर क्वेश्चन में यहाँ पे दी इंफॉर्मेशन दी गई है। तो इसी इंफॉर्मेशन की मदद से वो इक्वेशन देख लेते हैं जिनकी मदद से हम अपना क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो इन ratios को मैं फ्रैक्शनल फॉर्म में भी लिख सकता हूँ, आप लोगों को अभी तक ये पता चल गया होगा कि ए डिवाइड बाय बी की फॉर्म में भी लिख सकता हूँ और सी डिवाइड बाय डी की फॉर्म में भी लिख सकता हूँ। तो इसको फ्रैक्शनल फॉर्म में लिख लिया। अब k method के अंदर, यानी यहाँ पे के जो है ना, इसका नाम ही k method है, तो आपने माइंड में ये रखना है कि जो भी गिवन डेटा होता है, जैसे कि ए बी सी डी हमारे पास गिवन डेटा है, इस डेटे को equal रख लो के के, ठीक है, तो हम वो इक्वेशन हासिल कर सकेंगे। यहाँ तक एक बात हो गई। अब यहाँ पे सवाल ये भी पैदा होता है कि सर के के equal क्यों रखा आपने, या फिर किस बिहाफ पे के के equal रखा। तो देखिए, के के equal रखने से मुराद ये है कि ये वाला एंड जो है के के equal है और ये वाला एंड जो है वो भी के के equal है। ये बिल्कुल ऐसे ही बात है, अगर मैं थोड़ा समझाने की कोशिश करूं, अगर कहीं पे फ्रैक्शनल फॉर्म में लिखा हो वन डिवाइड बाय टू और इसके साथ यहाँ पर लिख लेते हैं थ्री डिवाइड बाय सिक्स, ठीक है। जैसे ए डिवाइड बाय बी और सी डिवाइड बाय डी है, ऐसे ही वन डिवाइड बाय टू और थ्री डिवाइड बाय सिक्स दो रेशोज़ हो गई। अब आ, ये क्योंकि इक्वालिटी के साइन दरमियान में तो इट्स मीन कि ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं। अगर इसको कैलकुलेट करके भी देखें तो आ, आप कैलकुलेटर पे वन डिवाइड बाय टू को करोगे इसका आंसर भी ज़ीरो पॉइंट फाइव आएगा और थ्री डिवाइड बाय सिक्स को करोगे तो इसका आंसर भी ज़ीरो पॉइंट फाइव आएगा। तो इट्स मीन के दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं। अगर यानी कि अब मैं इस चीज़ को ऐसे भी तो लिख सकता हूँ, अगर यहाँ पे एक लाइन डाल लेता हूँ और यानी कि one divide by two is equal to zero point five और यहाँ पे लिख सकता हूँ three divide by six is equal to zero point five ठीक है। हर रेशो जो होता है वो किसी चीज़ के इक्वल होता है, तो वो जिस चीज़ के इक्वल होता है उसको यहाँ पे नाम के का दिया गया है। अगर मैं 0.5 को यानी कि के कह दूँ, ठीक है, तो फिर मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ कि अब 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 थोड़ा सा नीचे करके लिख लेता हूँ, जैसे one divide by two is equal to K और यहाँ पे लिख दूँ और three divide by six is equal to K, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ रही होगी कि के से मुराद यहाँ पर वो छुपी हुई वैल्यू है जो जिस जो कि आंसर है इसका भी और इसका भी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अल्फ़ाबेट की फॉर्म में लिखा हुआ है, दैट्स वाई के यहाँ पे के का वर्ड इस्तेमाल किया गया। तो यानी कि कॉन्सेप्ट समझाने की कुछ कोशिश की है मैंने, बाकी आप इसको सिंपल ऐसे भी जहन में रख सकते हो। मैं इसको मिटा लेता हूँ कि जो भी डेटा दिया गया होता है उसको इक्वल रख लो के के, ठीक है, क्योंकि k method आप यहाँ से भी याद कर सकते हो। तो के के इक्वल रखने के बाद अब आप लोगों को पता चल रहा है कि ये भी के के इक्वल है और ये भी के के इक्वल है, तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ A divide by B is equal to K और ऐसे लिख सकता हूँ C divide by D is equal to K, क्योंकि दोनों के के इक्वल है, ठीक है। यहाँ चीज़ यहाँ तक भी बात हो गई, बल्कि इसको इधर लिख लेता हूँ ताकि नीचे जगह आप लोगों को मिल जाए। जैसे A divide by B is equal to K और C divide by D is equal to K, ठीक है, आ, ऐसे लिख लिया। अब मैथमेटिकल फॉर्म में आप लोगों को पता है जब भी कोई डिनोमिनेटर होता है उसको दूसरी तरफ लेकर जाएंगे तो वो मल्टीप्लाई हो जाता है, तो ये चीज़ बन जाती है A is equal to sorry B लिखना था, बी के, और ये बन जाएगा C is equal to D K। तो ये वो इक्वेशन है जिनकी मदद से आप आ, ये बात देख पाओगे ratios बराबर होती हैं या नहीं होती, जिसका यहाँ पर मैंने जिक्र किया था। बस आ, आप लोगों ने ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना, सिंपल सी बात है, जो इन्फॉर्मेशन दी गई है आ, उसको के के इक्वल रख दो। और क्यों के के इक्वल रख दो, क्योंकि जो भी क्वेश्चंस की फॉर्म में आंसर दिया, यानी कि जैसे कि क्वेश्चन की फॉर्म में देख लेते हैं, जैसे इसको देख लेते हैं, यानी ए डिवाइड बाय बी और इधर ये ये यानी इनके दरमियान में इक्वालिटी का साइन है, तो इट्स मीन के जो इसका आंसर है और इसका आंसर है उसको के उसको के कंसीडर करते हैं हम, ठीक है। और वो दोनों यानी इन दोनों का आंसर एक जैसा होगा, इसीलिए यहाँ पर ए बी और सी डी को इक्वल के के रखा। आई होप के इससे ज़्यादा बोलूँगा तो कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाएगी। तो पहला स्टेप इस इंफॉर्मेशन को आप यानी कि जो क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन दी गई है उसको लिखोगे। दूसरा स्टेप उसको फ्रैक्शनल फॉर्म में लिखने के बाद के के इक्वल रख दो। और तीसरा स्टेप जो आ, नीचे वाला डिनोमिनेटर है उसको दूसरी साइड पे जाके मल्टीप्लाई करवा दो और फाइनली आप गेट कर लोगे उन इक्वेशंस को। I hope कि k method के बारे में जो भी चीज़ मैं बता सकता था आपको बता दी। अब क्वेश्चन सॉल्व करूँगा तो आप लोगों को और अच्छे से समझ में आ जाएगा कि k method क्या होता है और कैसे काम करता है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट वन जो है आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे? आ, सबसे पहले सॉल्व करने के लिए हम यहाँ पर लिख लेंगे सोल्यूशन, ठीक है। और सोल्यूशन लिखने के बाद हम क्या करेंगे, क्वेश्चन में ये चीज़ दी गई है तो आ, इसे लिख लेते हैं। आ, तो यहाँ पे मैं लिख लूँगा गिवन, जो चीज़ दी गई है क्वेश्चन में आ, दिया गया है A is to B is equal to C is to D, ठीक है। और इसको हम के के इक्वल लेट कर लेंगे। आ, तो यहाँ पे लिख लेता हूँ लेट, ठीक है। और लेट लिखने के बाद इसको फ्रैक्शनल फॉर्म में लिख लूँ तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, सी डिवाइड बाय डी, ठीक है। और इन दोनों को इक्वल रख लेता हूँ के के। क्यों के के इक्वल रखा, ये वीडियो के पिछले हिस्से में मैंने आप लोगों को अच्छे से बता दिया है, ठीक है। आप बस यहाँ पर जो जो बच्चे यहाँ से वीडियो देख रहे हैं वो ये बात याद रखें कि रेशूज़ आपस में इक्वल हैं या नहीं हैं, इस चीज़ को साबित करने के लिए, प्रूफ करने के लिए k method का इस्तेमाल किया जाता है। और k method के अंदर जो गिवन रेशूज़ होती हैं उसको के के इक्वल रखकर इक्वेशंस हासिल कर ली जाती हैं और, और उन इक्वेशंस की मदद से हम प्रूफ कर पाते हैं, ठीक है। बाकी अभी मैं लिखूंगा तो आप लोगों को समझ में आता रहेगा। तो लेट कर लिया हमने इन दोनों को के के इक्वल, और लेट करने के बाद आ, अब आप देखें कि ए डिवाइड बाय बी भी के के इक्वल है और सी डिवाइड बाय डी भी के के इक्वल है। तो इनको मैं सेपरेटली भी लिख सकता हूँ, यानी कि यहाँ पे लिख सकता हूँ A divide by B is equal to K, और यहाँ पे एन डाल देते हैं, और C divide by D is equal to K, ठीक है, क्योंकि दोनों के के इक्वल ही तो हैं। अब आ, ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हम इक्वेशन हासिल कर सकें, आ, आ, जैसे कि अभी बताता हूँ। तो अब आप देखिए b इधर आके क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे a is equal to हो जाएगा b के, ठीक है। एक इक्वेशन आ गई, जैसे कि मैंने कहा था इक्वेशन हासिल करेंगे, और दूसरी c is equal to D के। तो ये हमारे पास जो हैं दो इक्वेशन आ गई, ठीक है। ये बॉक्स आप आ, ना बनाएं तो ज़्यादा अच्छा है, आ, अपने टीचर से पूछ लीजिएगा, लेकिन मैं बना देता हूँ बॉक्स ताकि हाईलाइट रहे कि ये वो इक्वेशन है, क्योंकि सारा पेन से लिख रहे होते हैं तो एक जैसा लग रहा होता है, ठीक है।
लेकिन ये बॉक्स क्योंकि टीचर्स हमारे यहाँ मुख्तलिफ़ किस्म के हैं तो कुछ नंबर काट भी हो सकते हैं और फिर बाद में आप मुझे ब्लेम करेंगे कि सर आपने बॉक्स बनाए थे और मेरे नंबर कट गए। तो एक्चुअली हर टीचर का एक अपना तरीका होता है चीज़ों को देखने का, एक नज़रिया होता है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, बॉक्स ना बनाओ तो भी क्वेश्चन, हमने तो क्वेश्चन सॉल्व करना है ना, तो ऐसे ही कर लेते हैं। और तो ए और बी जो है हमारे पास दो इक्वेशन आ गई और इसके बाद हम क्या करेंगे, अब अब क्वेश्चन में इन दो को प्रूफ करना है कि एक दूसरे के इक्वल है या नहीं है। तो देखिए ये लेफ्ट हैंड साइड है हमारा और ये राइट हैंड साइड है हमारा, ठीक है। तो इन दोनों को आ, हम क्या करेंगे, इन दोनों के अंदर जैसे इधर ए और बी है, ठीक है, तो हमारे पास जो वैल्यूज़ हैं, फिर अगेन से मुझे बॉक्स ही डालना पड़ेगा, आदत है मुझे अपने कॉलेज से। तो ए जो है यानी ए की वैल्यू बी के है तो हम ए की जगह बी के पुट कर देंगे और सी की वैल्यू भी हमारे पास मौजूद है डी के, तो हम यहाँ सी की जगह डी के पुट कर देंगे। तो ये दोनों वैल्यूज़ पुट करेंगे तो आ, फिर आगे आ, इसको पुट कर लेते हैं एक बार, उसके बाद बात करते हैं, ठीक है। तो लेफ़्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड करके आ, यहाँ पे करते हैं आगे, तो यहाँ पे लिख लेंगे नाउ, ठीक है। लेफ़्ट हैंड साइड जो है हमारा, बल्कि जगह काफ़ी हो जाएगी, ऐसे करते हैं। लेफ़्ट हैंड साइड जो है वो कौन सा है हमारा, वो है four A minus nine B, four A minus nine B और divide by four A plus nine B, divide by four A plus nine B, ठीक है। ये लेफ़्ट हैंड साइड हो गया हमारा। और अच्छा, यहाँ पर भी आप लोगों की मर्ज़ी है कि लेफ़्ट हैंड साइड पहले पूरा ऐसे सॉल्व कर लो और सॉल्व करने के बाद यहाँ पे फिर आप राइट हैंड साइड को सॉल्व कर लो, ठीक है। और फिर सॉल्व करने के बाद आप एंड में देख लो कि एक दूसरे के इक्वल आ गए। तो ऐसे क्वेश्चन थोड़ा लंबा हो जाएगा तो आप लोगों को, क्योंकि मैं as a teaching point of view से क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ, तो बेहतर ये कि हम इधर लेफ़्ट हैंड साइड कर लेते हैं और इधर जो है एक ऐसे इस पेज की पार्टीशन कर लेते हैं और इधर जो है वो राइट हैंड साइड लिख लेते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं आल्सो, ठीक है। Right hand side is equal to, वो किसके है, nine C minus nine, sorry four C minus nine D, four C minus nine D और नीचे है four C plus nine D, ठीक है। यस यही है, ठीक है। तो ऐसे भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। आ, इसमें ये होगा दोनों चीज़ें साथ साथ चल रही हैं, जगह भी कम लगेगी और हमारा काम भी हो जाएगा। अब इसके अंदर वैल्यूज़ पुट कर लेते हैं, तो वैल्यूज़ पुट करूँ तो यहाँ पे आ जाएगा फोर, ए किसके इक्वल है आप लोगों को आ, अब नज़र आ रहा होगा ये बी के के, तो यहाँ पे आ जाएगा ए की जगह आ जाएगा बी के, ठीक है, और माइनस नाइन बी वैसे का वैसा लिख लेते हैं। और इधर अगर चलें तो फोर फिर बी के आ जाएगा, यहाँ पर ये आ गया बी के और यहाँ पे आ जाएगा प्लस नाइन बी, ठीक। इसी तरह इधर चलें तो आ, सी किसके इक्वल है डी के के, तो यहाँ पे आ जाएगा फोर D K minus nine D और नीचे आ जाएगा फोर, फिर अगेन से D K minus nine D, ठीक है। आई होप यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब फोर को मल्टीप्लाई करवा लेते हैं, मल्टीप्लाई करवाऊँ तो ये बन जाएगा फोर बी के और यहाँ पे आ जाएगा माइनस नाइन बी, ठीक है। इसको थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ और डिवाइड बाय आ जाएगा four B K plus nine B और इधर आ जाएगा four D K minus nine D और फोर, यहाँ पे ब्रैकेट नहीं आया, डी के और नीचे प्लस आएगा, देखो गलत हो रहा है, यहाँ पे आ जाएगा नाइन डी। ये हो गया। अब अगर आप देखो तो बी इधर भी है, इधर भी है, इधर भी है, इधर भी है, तो बी इधर से कॉमन ले लेंगे और डी इधर भी है, ऊपर नीचे, यानी ये जो कॉमन है उसको आप कॉमन ले लो, तो यहाँ पे कॉमन ले लेते हैं, इसको करते हैं थोड़ा सा और ऊपर और यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं आ, बी बाहर क्योंकि कॉमन आ गया और अंदर आ जाएगा फोर के माइनस नाइन और इधर आ जाएगा फिर अगेन से बी बाहर फोर के प्लस नाइन, ठीक है, और इधर आ जाएगा हमारे पास आ, डी बाहर आ जाएगा और फोर के माइनस नाइन और डिवाइड बाय डी बाहर फोर के प्लस नाइन, ये आ गया। इसके बाद बी बी से कैंसिल, डी डी से कैंसिल, आगे अगर चलें तो अब इधर आ जाएगा four K minus nine divide by four K plus nine, इधर अगर देखें तो फोर के माइनस नाइन और ठीक है, और उसके बाद आ गया फोर के प्लस नाइन, ठीक है। ये लाइन जो है थोड़ी सी और लंबी कर लेते हैं, ये चीज़ हो गई। तो अब आप गौर से देखिए कि लेफ़्ट हैंड साइड हमारा और राइट हैंड साइड हमारा दोनों जो हैं वो एक दूसरे के आप देख सकते हो बराबर है, यानी कि four K minus nine, four K minus nine, four K plus nine, four K plus nine. तो यही चीज़ साबित करके दिखानी थी कि दोनों रेशोज़ आपस में एक दूसरे के इक्वल हैं या नहीं है। तो k method ने ये प्रूव किया कि देखिए ये दोनों आपस में बराबर है, तो इसलिए यहाँ पे हम लिख देंगे left hand side is equal to right hand side, और साथ में आप यहाँ पे आ, ऐसे करके निशान डाल दें जिसका मतलब देयरफॉर होता है, या फिर आप यहाँ पे लिख लें हैंस, ठीक है। हैंस लिखने के बाद जो क्वेश्चन था हमारा वो क्या था, four A minus nine B, तो यहाँ पे लिख लेंगे four A minus nine B divide by four A plus nine B is equal to four C minus nine D, तो यहाँ पे आ जाएगा four C minus nine D और four C plus nine D. तो हैंस लिहाजा ये दोनों एंड जो हैं एक दूसरे के साबित equal साबित हो गए। तो I hope ये पहला क्वेश्चन था। इस तरह से आप यानी कि ratios को प्रूफ कर सकते हो आपस में equal हैं या नहीं है। तो I hope समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन करेंगे तो आप लोगों को आहिस्ता आहिस्ता और अच्छे से समझ में आता जाएगा।